गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, EVS में हम पाठ तेरह कानाबाती कुर्र के Multiple choice questions करेंगे, बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर। यहाँ पर प्रश्न नंबर एक दिया गया है, किस जीव के कान बाहर नहीं होते? कौवा, गाय, तोता या क और ग, यानी कि कौवा और तोता दोनों। हमारा उत्तर विकल्प घ सही होगा, क्योंकि गाय के हम बाहर कान देख सकते हैं, कौवा और तोते के नहीं दिखते, इसलिए क और ग दोनों सही उत्तर हैं, इसलिए विकल्प घ पर हम सही का निशान लगाएंगे। प्रश्न नंबर दो, कुछ जीवों के शरीर पर बाल होते हैं जैसे भेड़, बकरी आदि, परंतु कुछ जीवों के शरीर पर बाल नहीं होते। निम्नलिखित में से ऐसे कौन से जीव हैं? छिपकली, गिरगिट, केंचुए, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर देखिए, छिपकली, गिरगिट और केंचुए, इनके शरीर पर किसी पर भी बाल नहीं होते, तो इसलिए हमारा विकल्प घ सही उत्तर होगा। घ पर सही का निशान लगाएंगे। प्रश्न नंबर तीन है, जो जीव पेड़ पौधे और उनके भाग या घास फूस खाकर जीवित रहते हैं वे कहलाते हैं शाकाहारी। जो जीव पेड़ पौधे या घास फूस खाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? शाकाहारी। तो विकल्प क हमारा सही उत्तर होगा, शाकाहारी। प्रश्न नंबर चार है, मांस खा केवल मांस खाने वाले जीव मांसाहारी होते हैं। निम्न में से कौन से जीव मांसाहारी होते हैं? तो यहाँ पर देखिए एक जानकारी दी गई है, केवल मांस खाने वाले जीवों को क्या कहते हैं? मांसाहारी। तो इनमें से कौन सा है? हिरन, गाय, शेर, खरगोश। तो यहाँ पर शेर मांसाहारी है। शेर क्या खाता है? मांस खाता है। प्रश्न नंबर पाँच है, शाक वनस्पति खाने वाले शाकाहारी, मांस खाने वाले मांसाहारी और ऐसे जीव जो मांस तथा शाक दोनों खाते हैं उन्हें कहते हैं सर्वाहारी। निम्न में से कौन सा सर्वाहारी है? तो ये देखिए, जो शाक वनस्पति खाते हैं उनको क्या कहते हैं? शाकाहारी। और जो केवल मांस खाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? मांसाहारी। और जो दोनों चीज़ खाते हैं, शाक भी खाते हैं और मांस भी खाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? सर्वाहारी। तो निम्न जो नीचे दिए गए विकल्प हैं उनमें से हमें सर्वाहारी जीव ढूंढना है। शेर, कुत्ता, गाय, हाथी। तो देखिए कुत्ता रोटी भी खाता है और मांस भी खाता है, इसलिए कुत्ता सर्वाहारी है। प्रश्न नंबर छः है, किस जानवर के कान बड़े और पंखे जैसे होते हैं? बताइए, हाथी जैसे है ना? ये तो आप फट से बता दोगे, बिल्कुल आसान प्रश्न है। किसके कान बड़े और पंखे जैसे होते हैं? हाथी के कान।
प्रश्न नंबर सात है, जल में रहने वाले जीव हैं मछली, मेंढक, कछुआ। इन्हें क्या कहते हैं? जलचर। जो जीव जल में रहते हैं उन्हें क्या कहते हैं? जलचर। विकल्प ख हमारा सही उत्तर है, जलचर पर सही का निशान लगाएंगे। और उसके बाद है प्रश्न नंबर आठ, निम्न में से कौन सा जीव उभयचर है? उभयचर मेंढक, मक्खी, चूहा, कोई नहीं। उभय यानी कि दोनों जगह, जो पानी में भी रहता है और जमीन पर भी रहता है, वो कौन सा है? मेंढक। पानी में भी रहता है और जमीन पर भी रह सकता है। प्रश्न नंबर नौ, निम्न में से थलचर कौन नहीं है? थलचर जो जमीन पर रहते हैं, नहीं है बताना है। घोड़ा जमीन पर रहता है, मछली पानी में, हाथी जमीन पर, छिपकली जमीन पर, दीवारों पर। तो विकल्प ख हमारा सही उत्तर है, मछली थलचर नहीं है, ये जमीन पर नहीं रहती। प्रश्न नंबर दस है, हमारा राष्ट्रीय पक्षी मोर है। उसी तरह हरियाणा का राज्य पक्षी क्या है? काला तीतर। हरियाणा का राज्य पक्षी क्या है? काला तीतर। प्रश्न नंबर ग्यारह, हरियाणा का राज्य पक्षी काला तीतर है। उसी तरह हरियाणा का राज्य पशु कौन सा है? नील गाय। कौन सा है? नील गाय। प्रश्न नंबर बारह है, जिस प्रकार राष्ट्रीय पुष्प कमल है उसी प्रकार राष्ट्रीय पशु क्या है? राष्ट्रीय पशु बाघ है। राष्ट्रीय पशु बाघ है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के लिए आप कानाबाती कुर्र के ये बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर याद करके अपनी कॉपी में लिखेंगे और अपने अध्यापक के साथ व्हाट्सएप ग्रुप में साझा करेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.